बच्चों नमस्कार। अगर आपने sohanlal द्विवेदी जी का जीवन परिचय नहीं पढ़ा है तो जाकर के फटाक से पढ़ लीजिए, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, नए सेशन की नई प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप इसी ईयर की प्लेलिस्ट ढूंढिएगा, मिल जाएगी आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में। तो आइए पढ़ते हैं कविता, इसकी व्याख्या। उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। भेद गया है दीन अश्रु से जिनका मर्म, भेद गया है दीन अश्रु से जिनका मर्म, मोहताजों के साथ ना आती जिनको शर्म, किसी देश में किसी वेश में, किसी देश में किसी वेश में करते कर्म, मानवता का संस्थापन ही है जिनका धर्म, अज्ञात नहीं है उनके नाम, ज्ञात नहीं है जिनके नाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। समझिए, भेद गया है, भेद मतलब बिंध जाना, भेद मीन्स बिंध गया है। दीन अश्रु, दीन मतलब होता है गरीबों के, गरीबों के अश्रु माने आंसुओं से, गरीबों के आंसुओं से मर्म मतलब हृदय, जिनका हृदय गरीब के आंसुओं से बिंध जाता है, यानी गरीब ने एक आंसू गिराया, गरीब ने एक आंसू गिराया, निर्धनों ने एक आंसू गिराया, निर्धनों ने दुख प्रकट किया तो उनके दुख से वो भी दुखी हो जाते हैं और उनका क्या हृदय बिंध जाता है उनके दूसरों के दर्द से, यानी जो दूसरों के दुख में दुखी और दूसरों के सुख में सुखी होते हैं, ऐसे लोगों के बारे में पंडित sohanlal द्विवेदी जी कहते हैं कि ऐसे महापुरुष जिनका हृदय दु-, दीन दुखियों के दुख से बिंध जाता है और मुहताज, मुहताज मीन्स होता है निर्धन, गरीब, लाचार, बेसहारा, मोहताज लोगों के साथ जिनको शर्म नहीं आती कि आप किसी गरीब के साथ बैठ जाएंगे तो आपको शर्म आने लगती है, तो वो कहते हैं कि भेद गया है दीन अश्रु से जिनका नाम, दीन अश्रु अर्थात गरीब के आंसू से जिनका मर्म अर्थात हृदय मर्माहत हो गए हैं, जो जिनके, जिनके हृदय दुखियों के आंसुओं से भेद जाता है, बिंध जाता है, और जिनको मुहताज गरीब भिखारियों के साथ बैठकर जिनको शर्म नहीं आती है, ऐसे महापुरुष किसी देश में किसी वेश में करते कर्म, वे किसी भी देश में रह करके किसी भी वेशभूषा में रह करके अपना कर्म करते रहते हैं और मानवता को, ह्यूमैनिटीज को संस्थापित करना, मानवता को स्थापित करना ही जिनका धर्म होता है, जिनका मानवता ही ओनली धर्म है, ह्यूमैनिटी ही जिनका धर्म है, ज्ञात नहीं है जिनके नाम, और जिनके नाम, जिन महापुरुषों के नाम हम सभी को ज्ञात नहीं है, वो अच्छे अच्छे कर्म करके चले जाते हैं। कवि का मानना यह है कि जिनके नाम ज्ञात हैं, मान लो कि हमें शेखर, सुभाष, अशफाक, भगत सिंह सबके नाम याद हैं, जिन लोगों ने हमारी सेवा की है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हमारे लिए कुर्बान हो गए हैं, हमारे लिए अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिए हैं, उनको हमको नाम उनके नहीं पता है, मैं उनको प्रणाम कर रहा हूं। आज उनको मैं प्रणाम कर रहा हूं और सतत प्रणाम कर रहा हूं। सतत मीन्स होता है निरंतर, निरंतर यानी मैं लगातार उनको प्रणाम कर रहा हूं और जीवन भर प्रणाम करता रहूंगा, भविष्य की पीढ़ियां भी उनको प्रणाम करती रहें। एक बार फिर से समझ लीजिएगा, संदर्भ कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश sohanlal द्विवेदी जी द्वारा रचित कविता उन्हें प्रणाम से उद्धृत है। ठीक है, हाँ, और इस, इसका प्रसंग लिखिएगा कि जो ऐसे ऐसे महापुरुष जिन लोगों ने जिन लोगों ने दीन दुखियों के सहायता की है परंतु उनके नाम इतिहास में नहीं है, आज उनको लेखक प्रणाम करना चाहता है। फिर देखिएगा, कोटि कोटि नंगों भिख मंगों के जो साथ, कोटि कोटि नंगों भिख मंगों के जो साथ, खड़े हुए हैं कंधा जोड़े उन्नत मात, शोषित जन के पीड़ित जन के कर को थाम, बढ़ते जा शोषित जन के पीड़ित जन के कर को थाम, बढ़े जा रहे उधर जिधर है मुक्ति प्रकाम, ज्ञात और अज्ञात मात्र ही जिनके नाम, वंदनीय उन सतपुरुषों को सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। कोटि कोटि मीन्स होता है करोड़ों करोड़ों, कोटि कोटि नंगों, करोड़ों करोड़ों नंगे उघार व्यक्ति जिनके पास पहनने को कुछ नहीं है, करोड़ों नंगे और भिखमंगे, यानी ऐसा समाज जो दलित दलित समाज होता है, दलित जो दलित पीड़ित लोगों को का साथ देते हैं, और उन्नत माथ जो भिखमंगों के साथ भी भिखारियों के साथ भी जो खड़े होते हैं, कंधा से कंधा मिला करके जो जोड़ करके खड़े होते हैं, उन्नत मीन्स होता है ऊंचा, और ऊंचा मस्तक करके खड़े होते हैं। शोषित जन के जो जिन लोगों का शोषण हुआ है, यानी शोषित जन जो सताए हुए लोग हैं, जो दलित लोग हैं, पीड़ित जन के जो पीड़ित लोग हैं, कर को थाम, उनके हाथों को जो व्यक्ति थाम करके बढ़े जा रहे हैं उधर जिधर है मुक्ति प्रकाम, वे उधर को बढ़ते चले जा रहे हैं जिधर मुक्ति प्रकाम है। और प्रकाम का अर्थ क्या होता है? प्रकाम का अर्थ होता है पूरी तरह, पूरी तरह या मजबूत या फैला हुआ या विस्तृत, यानी पूरी तरह जिधर जिधर मुक्ति है, जिधर मोक्ष है, उधर वे पूरी तरह जा रहे हैं। ज्ञात और अज्ञात, यानी ज्ञात माने पता और अज्ञात माने पता नहीं, यानी जो जिनके नाम ज्ञात हैं और मात्र ज्ञात अज्ञात ही थोड़े बहुत जानकारी में उनके नाम हैं, ऐसे वंदनीय, ऐसे वंदना करने योग्य, ऐसे पूजा करने योग्य सतपुरुषों को सतत प्रणाम, निरंतर मैं प्रणाम करता हूं।
फिर से समझिएगा कि कोटि कोटि नंगों भिखमंगों के जो साथ, जो करोड़ों करोड़ों नंगे और भिखमंगे लोगों के साथ खड़े हुए हैं कंधा जोड़े उन्नत माथ, जो ऊंचा मस्तक करके कंधा जोड़ करके खड़े होते हैं, शोषित जन के, पीड़ित जन के कर को थाम, जो शोषित जनों के, दलित लोगों के, पीड़ित लोगों के हाथ को थाम करके बढ़े जा रहे, उधर जिधर है मुक्ति प्रकाम, वे उधर को बढ़ते चले जा रहे हैं जिधर मुक्ति का प्रकाम है, मुक्ति का मार्ग है, यानी संपूर्ण मुक्ति है। ज्ञात और अज्ञात मात्र ही जिनके नाम, जिनके नाम, जिनके नाम ज्ञात और अज्ञात नाम वाले जो हैं लोग, ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे वंदनीय, ऐसे वंदन करने योग्य, ऐसे अर्चन करने योग्य, पूजा करने योग्य सतपुरुषों को, महापुरुषों को सतत प्रणाम, मेरा प्रणाम निरंतर है। फिर देखिएगा, हो जिनके गीतों के पढ़ने से मिलती शांति, जिनकी तानों के सुनने से झिलती भ्रांति। समझिएगा, जिनके गीतों से प-, जिनके गीतों के पढ़ने से मिलती शांति, जिनके तानों के सुनने से झिलती भ्रांति, छा जाती मुखमंडल पर यौवन की कांति, जिनकी टेकों पर टिकने से टिकती क्रांति, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। <clears throat> फिर कभी क्या कहता है, फिर कभी कहता है कि जिनको गीतों के पढ़ने से मिलती शांति, जिनके गीत कविताओं को पढ़ने से हमारे हृदय को शांति प्राप्त होती है, और जिनकी तानों, जिनकी ताने अर्थात जिनके रागों को, तानों को सुनने से झिलती भ्रांति, झिलती भ्रांति का अर्थ क्या है? <clears throat> जिनके तानों के सुनने से झिलती भ्रांति, यानी कि जिनकी तान, तान समझते हो आप, तान जो टेक लगाई जाती है, है ना, जो तान लगाई जाती है, है ना, जिनके गीतों को पढ़ने से, यानी जिनके गीतों के पढ़ने से मन को शांति होती, जिनके गीतों की तानों से झिलती झिल, झिलती मतलब नष्ट हो जाती है, झिलती मीन्स नष्ट हो जाती है, झिलती मीन्स नष्ट हो जाती है, भ्रांति माने भ्रम, जिनके तानों को सुनने से भ्रम नष्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? जिनके तानों को सुनने से झिलती मतलब नष्ट हो जाता है, भ्रांति माने भ्रम। छा जाती मुखमंडल पर यौवन की क्रांति, यौवन मीन्स होता है युवावस्था, युवावस्था, और कांति मीन्स होता है चमक, यानी जवानी की चमक, जिनके तानों से जवानी की चमक हमारे मुखमंडल पर आ जाती है, जिनकी टेकों पर टिकने से टिकती क्रांति। टेक समझते हो? टेक, टेक माने संकल्प, टेक मीन्स संकल्प, जिनके संकल्पों पर टिकने से क्रांतियां टिकती हैं, जिनके संकल्पों पर दृढ़ रहने से क्रांतियां दृढ़ हो जाती हैं। हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, लहू क्रांति, तमाम फ्रांस की क्रांति, भारत की क्रांति, है ना, अठारह की क्रांति, ये क्रांतियां थी। क्रांति मतलब एक युद्ध भी होता है, क्रांति मतलब एक योजना भी होती है, है ना। तो जिनकी टेकों, टेकों अर्थात जिनके संकल्पों पर टिकने से, स्थित रहने से सारी क्रांतियां स्थित हो जाती हैं। फिर देखिए, मरुण मधुर बन जाता है जैसे वरदान, मरण मधुर बन जाता है जैसे वरदान, अधरों पर खिल जाती है मादक मुस्कान, नहीं देख सकते जग में अन्याय वितान, प्राण उच्छ्वसित होते होने को बलिदान, जो घावों पर मरहम का कर देते काम। sohanlal द्विवेदी जीते रहो, जो घावों पर मरहम का कर देते काम, उन सा हृदयों हृदयों को मेरे कोटि प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम कोटि प्रणाम, कोटि कोटि सौ कोटि प्रणाम, और अनेकों कोटि प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। यानी ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे महापुरुषों को प्रणाम है। मरण मधुर बन जाता जैसे वरदान, मरण मधुर बन जाता है जैसे वरदान, मरण मधुर बन जाता है, मृत्यु का भी एक मधुर वरदान के समान स्वागत करते हैं। मृत्यु को सामने देखते हैं तो भयभीत नहीं होते हैं। मृत्यु को क्या समझते हैं, मृत्यु को भी क्या समझते हैं, मृत्यु मरण, मरण मधुर बन जाता, मरण मधुर बन जाता है जैसे वरदान। ऐसे महापुरुष जिनके लिए मरण भी मधुर हो जाता, मृत्यु भी मधुर हो जाती है, वरदान के समान जिनको प्रतीत होती है। और अधरों पर, अधर मतलब होता है होंठ, है ना, होंठ, होंठ, अधर माने होंठ, अधर मीन्स होंठ, होंठ कौन से, आपके लिपस्टिक वाले होंठ और का, है ना। आप, आप भी मतलब जेंट्स भी लिपस्टिक लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जब राम बनते हैं, राम का रोल करते हैं लिपस्टिक लगाते हैं, लक्ष्मण का रोल करते हैं लिपस्टिक लगा, तो अधरों पर खिल जाती है मादक मुस्कान और उनके होंठों पर मदमस्त मुस्कुराहट आ जाती है। नहीं देख सकते जग में अन्याय वितान। वितान मीन्स होता है तंबू, अन्याय का तना हुआ तंबू, अन्याय का तना हुआ टेंट, तंबू मतलब टेंट, टेंट मतलब तंबू, यानी तंबू, तंबू मतलब जो तंबू आप तानते हो। नहीं देख सकते जग में अन्याय वितान, अन्याय का तंबू इस संसार में जो लोग नहीं देख सकते, प्राण उच्छ्वसित होते होने को बलिदान। बार बार प्राण उच्छ्वसित होते हैं। अब उच्छ्वसित का मतलब होता प्रसन्नता से उद्यत होना, <coughs> सॉरी, उच्छ्वसित मतलब उद्यत, और उद्यत मीन्स तैयार, ठीक है। बार बार प्राण जिनके तैयार हो जाते हैं काहे के लिए, होने को बलिदान। प्राण उच्छ्वसित होते होने को बलिदान, जिनके प्राण, जिनके प्राण हर समय बलिदान होने के लिए क्या होते हैं, तैयार रहते हैं। और जो घावों पर मरहम का कर देते काम, ऐसे महापुरुष जो घावों पर मरहम का काम कर देते हैं, है ना। एक बेवफा के घाव पर मरहम लगाने हम गए, एक बेवफा के घाव पर मरहम लगाने हम गए। बेवफा का मतलब क्या होता है? जो इस मुल्क के साथ वफादारी नहीं करता वो होता है बेवफा। जो किसी व्यक्ति के साथ वफादारी नहीं करता वो होता है बेवफा। तो जो घावों पर मरहम, एक बेवफा के घाव पर मरहम लगाने हम गए, मरहम न मिला मरहम की कसम मरहम गए। समझिएगा कि जो घावों पर मरहम का कर देते काम, जो घावों पर मरहम का एक लोशन का काम करते हैं, उन सहृदयों, सहृदय मतलब जो हृदय के साथ हैं, जो दिलेर आदमी हैं, जिनके पास दिल होता है, लोगों को क्या करने का दिल होता है, लोगों को, लोगों को अपना बनाने का जिनके पास हृदय होता है, ऐसे हृदयों को मेरे करोड़ों प्रणाम हैं, मेरे सतत प्रणाम हैं, मेरे प्रणाम हैं। और उन्हें जिन्हें है नहीं जगत में अपना काम। हाँ जी, उन्हें जिन्हें है नहीं जगत में अपना काम, राजा से बन गए भिखारी तज आराम। दर दर भीख मांगते सहते वर्षा घाम, दो सुखी मधुकरियां दे देती विश्राम। जिनकी आत्मा सदा सत्य का करती शोध, जिनको है अपनी गौरव गरिमा का बोध, जिन्हें दुखी पर दया क्रूर पर आता क्रोध, अत्याचारों का अभीष्ट जिनको प्रतिशोध, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। समझिएगा क्या कहते हैं कि उन्हें जिन्हें है नहीं जगत में अपना काम। ऐसे लोग, ऐसे महापुरुष जिनको इस संसार में स्वयं का काम नहीं है, अर्थात वो दूसरों के लिए जीते हैं, वो अपना काम नहीं करते, वो अपने लिए नहीं जीते हैं, वो दूसरों के लिए जीते हैं। जिनको इस संसार में अपने से काम नहीं है, दूसरों से काम है, जो लोग उन्हें जिन्हें है नहीं जगत में अपना काम, जो दुखियों के हृदयों को सांत्वना देते हैं, सुखी बनाते हैं, दूसरों को चैन मिलता है। ठीक है, तो क्या होता है, यानी जिनको अपना काम इस संसार में नहीं है, जो सदा दूसरों के लिए काम किया करते हैं, जनसेवा ही जिनका काम है, और राजा से बन गए भिखारी, और वे लोग राजा से, राजा से भिखारी बन गए हैं। क्या करके? तज माने त्याग करके, आराम त्याग करके वे लोग राजा से भिखारी बन जाते हैं। ऐसे लोग जो राजा थे लेकिन दान दे दे कर भिखारी बन गए हैं, आराम को त्याग दिया मानवता के लिए, दर दर भीख मांगते, दर दर भटकते फिरते हैं, भिक्षा मांगते फिरते हैं, वर्षा बारिश और धूप सहते रहते हैं, दो सूखी मधुकरियां दे देती विश्राम। मधुकरियां का अर्थ होता है रोटियां। मधुकरियां समझते हैं बेटा? मधुकरियां मीन्स होता है बच्चा रोटियां, है ना, रोटियां।
रोटियां, दो सूखी मधुकरियां दे देती विश्राम, जिनको मात्र दो रोटियां मिल जाती हैं, सूखी रोटियां मिल जाती हैं, रूखा सूखा खाई के ठंडा पानी पीऊ, देखी पराई चूपड़ी मत ललचाए जीव। तो जिनकी आत्मा सदा सत्य का करती शोध, जिनकी आत्मा सदैव सत्य का शोध, शोध मीन्स होता है रिसर्च, सर्च करती रहती, जो शोध पर काम, जो सत्यता का शोध अर्थात सत्यता की खोज करती रहती है, जो सत्य की खोज में जिनकी आत्मा सदैव रहती है, जिनको है अपनी गौरव गरिमा का बोध, और जिनको अपनी गौरव, अपने गौरव यानी अपने महानता और अपनी गरिमा, अपनी महत्ता का बोध है, ज्ञान है, जिन्हें दुखी पर दया, जिन जिन ऐसे लोग जो दुखी पर दुखी होते हैं, दया दिखाते हैं, क्रूर पर जो लोग क्रोधित होते हैं, अत्याचारों का अभीष्ट जिनको प्रतिशोध, और जो अत्याचारों का अभीष्ट माने जिनकी इच्छा है, जिनका जो, जो इच्छा करते हैं प्रतिशोध लेने की, बदला, प्रतिशोध मतलब होता है बदला, जो अत्याचारों का बदला लेने की जिनकी हर समय इच्छा रहती है, ऐसे महापुरुषों को, ऐसे सत्पुरुषों को मेरा सतत प्रणाम है, निरंतर प्रणाम है। ठीक है। तो जो निर्धन के धन निर्बल के बल अविराम, समझिएगा, जो निर्धन के धन निर्बल के बल अविराम, उन नेताओं के चरणों में कोटि प्रणाम। मातृभूमि का जगा जिन्हें ऐसा अनुराग, यौवन में ही लिया जिन्होंने है वैराग। नगर नगर की ग्राम ग्राम की छानी धूल, समझे जिसको समझे जिससे सोई जनता अपनी भूल। जिनको रोटी नमक न होता कभी नसीब, जिनको युग ने बना रखा है सदा गरीब, उन मूर्खों को विद्वानों को जो दिन रात इन्हें जगाने को फेरी देते हैं प्रात, जगा रहे जो सोए गौरव को अभिराम, उन्हें प्रणाम सतत प्रणाम। फिर समझिए, फिर कवि sohanlal द्विवेदी जी क्या कहते हैं कि जो निर्धन के धन, जो निर्धनों के धन हैं, जो क्या हैं, जो निर्धनों के धन हैं, जो निर्धनों के धन हैं, जो निर्धनों के धन हैं और निर्बलों के लिए बल के स्वरूप हैं अविराम माने निरंतर, जो निरंतर, जो सदैव, सदैव या निरंतर कह सकते हो, जो सदैव निर्बलों के बलहीनों के बल बने रहते हैं, धनहीनों के धन बने रहते हैं, उन नेताओं के चरणों में, ऐसे महापुरुष नेताओं के चरणों में कोटि प्रणाम, करोड़ों प्रणाम हैं।
तो मातृभूमि का जगा जिन्हें ऐसा अनुराग, ऐसे महापुरुष जिनको मातृभूमि का अनुराग, मातृभूमि का प्रेम, अनुराग मीन्स होता प्रेम या स्नेह, जिनको मातृभूमि का ऐसा प्रेम जगा कि यौवन अर्थात युवावस्था में, अरे लोग तो बुढ़ापा में विराग लेते हैं, बुढ़ापा में संन्यासी बनते हैं, लेकिन ऐसे महापुरुष, ऐसे सत्पुरुष जो मातृभूमि के कारण, जिनका जिनका मातृभूमि के प्रति ऐसा प्रेम जगा कि युवावस्था में ही, युवावस्था में ही जिन्होंने वैराग्य धारण कर लिया, नगर नगर की, ग्राम ग्राम की छानी धूल, नगर नगर और गांव गांव की धूल छानते फिरते हैं, समझे जिससे कोई सोई जनता अपनी भूल। वो कहते हैं कि सोई हुई जनता अपनी भूलों को समझे, अपनी भूलों को जाने, इसीलिए वो गांव-गांव नगर नगर को घूमते रहते हैं, खाक छानते फिरते हैं कि जनता की भूलों को याद दिलाएं कि जो गलत नेताओं को चुनते हैं ऐसी जनता की भूलें हैं, उन जनता की भूलों को हम बताएं, उनको देश की, देश की, देश की अपनत्व, देश में अपनत्व की भावना को जागृत करें। जिनको रोटी नमक न होता कभी नसीब, ऐसे महापुरुष जिनको कभी-कभी रोटी नमक भी नसीब नहीं होता है, जिनको युग ने बना रखा है सदा गरीब, और जिन व्यक्तियों को इस युग ने, इस दुनिया ने सदैव गरीब बना रखा है, उन मूर्खों को, विद्वानों को जो दिन रात, ऐसे मूर्ख, ऐसे विद्वान व्यक्तियों को जो दिन रात इन्हें जगाने को फेरी देते हैं प्रात, जो इन इन व्यक्तियों को जगाने के लिए हर समय कहते हैं उठ जाग मुसाफिर भोर हुई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है, जो इन्हें जगाने को फेरी देते हैं प्रात, जो रोज प्रातः काल जाकर के गांव-गांव में जाकर के भोली जनता को, भोली जनता को, गरीब जनता को, मूर्ख जनता को, मूर्ख जनता को, गधी जनता को, अच्छी जनता को, बेकार जनता को, सुस्पष्ट जनता को, सुसमृद्ध जनता को, सब कुछ है जनता में, सब कुछ है जनता में, अच्छाई है, बुराई है, खराब है, अच्छा है, घोड़े हैं, गधे हैं, सब प्रकार के लोग जनता में हैं। तो इन्हें जगाने को फेरी देते हैं प्रात, ऐसे व्यक्ति जो प्रातःकाल होते ही इस भोली जनता को, इस दुनिया के, इस हमारे भारतवर्ष की भोली जनता को सुबह सुबह जगाने के लिए चले जाते हैं और जगा रहे जो सोए गौरव को अभिराम। अभिराम माने सुंदर, जो हमारे देश के सुंदर गौरव को, सुंदर गाथा को, सुंदर गरिमा को जगा जगा रहे हैं, जागृत कर रहे हैं, उस स्वदेश के स्वाभिमान को कोटि प्रणाम। ऐसे स्वदेश को, ऐसे अपने देश के स्वाभिमान नेताओं को, ऐसे अपने स्वाभिमानी महापुरुषों को हमारा कोटि कोटि प्रणाम है। जंजीरों में कसे हुए सीकचों के पार, जन्मभूमि जननी की करते जय जयकार, सही कठिन हथ कड़ियों की बेतों की मार, आजादी की कभी न छोड़ी टेक पुकार, आजादी की कभी न छोड़ी टेक पुकार। जंजीरों में कसे हुए सीखचों के पार, सीखचे समझते हो? सिकड़ियां होती थी, कड़ियां होती थी, बेड़ियां होती थी, हथकड़ियां होती थी, जिनमें महापुरुष जो हमारे लिए देश में आज़ादी दे करके गए हैं, उनको सीखचों में, बेड़ियों में, हथकड़ियों में, जंजीरों में कैद कर लिया जाता था। तो वो सीखचों में, समझ गए? यानी जंजीरों में कसे हुए सीखचों के पार, जो सीखचों सीखचे मतलब ऐसी जो सीखचे जिनके मतलब जेल जेल के सीखचे, ठीक है, जेल की श्रृंखलाएं जिनके पीछे लोग खड़े होते हैं, है ना, वो देखो ऐसे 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 वो बने होते सीखचे, यही सीखचे हैं। तो जो जेलों के सीखचों के बाहर जंजीरों में कसे हुए जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी, जो माता ही माता भूमि है, पुत्रो हम पृथिव्या कहते हैं, जो जननी जन्मभूमि है, जो जननी जन्मभूमि के समान है, उसकी जय जयकार करते रहते हैं। सही कठिन हथकड़ियों की बेतों की मार, और जो हथकड़ियों और अंग्रेजों के वेतों की मार जिन लोगों ने सही है, आज़ादी की कभी न छोड़ी टेक पुकार। टेक माने संकल्प, जिन लोगों ने आज़ादी का संकल्प और आज़ादी की पुकार कभी नहीं छोड़ी, उन लोगों को मेरा प्रणाम है, निरंतर प्रणाम है। और स्वार्थ लोभ यश कभी सका है जिन्हें न जीत, और जो अपनी धुन के मत वाले मन के मीत, मन के मीत, ढाने को साम्राज्यवाद की दृढ़ दीवार, बार बार बलिदान चढ़े प्राणों को वार। घर में अपने साउंड सिस्टम फिर फिट कर लीजिए और Gyansindhu Coaching Classes से अरुणेश कुमार को सुनिए, पूरे घर में आपके एक आवाज गूंजेगी और वो आवाज आपके कानों के कानों के रास्ते से हृदय के अंतरतम तक समा जाएगी और कभी नहीं भूलोगे ऐसी कविताओं को। स्वार्थ लोभ यश कभी सका है जिन्हें न जीत, जिन लोगों को, जिन महापुरुषों को स्वार्थ नहीं सताया, जिन महापुरुषों के अंदर लोभ प्रकट नहीं हुआ, यश और कीर्ति यानी प्रसिद्धि पाने का की लालसा भी कभी भी जिन महापुरुषों को नहीं सताई, जो अपनी धुन के मत वाले, जो अपनी धुन के मत वाले मदमस्त लोग हैं, मन के मीत, अपने मन के ही जो मित्र हैं, जो अपने मन के मीत हैं, मन के जीते जीत है, मन के हारे हार, मन जीता तो जीत गए हम, मन हारा तो हार गए। तो जो अपनी धुन के मत वाले मन के मीत, जो अपने मन के ही मित्र हैं, जो अपनी धुन में मदमस्त रहते हैं, मदमाले रहते हैं, ढाने को साम्राज्यवाद की दृढ़ दीवार, जो साम्राज्यवाद की दृढ़ माने बहुत मजबूत दीवार, साम्राज्यवाद समझते हो आप, जो अंग्रेजों का वाद था, जो अंग्रेजों का साम्राज्य फैला हुआ था, कठिन साम्राज्य था, यानी कि जिसको निरंकुश शासन कहा जाता है, जिसके शासन में गुलामी होती है, ऐसे साम्राज्यवाद रूपी दीवार को, मजबूत दीवार को ढाने के लिए, गिराने के लिए बार बार बलिदान चढ़े प्राणों को वार, जो बार बार बलिदान चढ़ गए हैं अपने प्राणों को वार, वार मीन्स मतलब न्यौछावर करके, वार मतलब न्यौछावर करना, जो अपने प्राणों को न्यौछावर करके बार बार बलिदान चढ़ गए हैं, ऐसे महापुरुषों को सतत प्रणाम, कोटि प्रणाम। फिर देखिएगा, फिर देखिएगा आगे, फिर मदमस्त कविता आई, मस्त कविता आई, sohanlal द्विवेदी की जय हो। एक बार प्रेम से बोलिए sohanlal द्विवेदी की जय। ऐसी कविता महापुरुषों के नाम, समझ लो ये महापुरुषों का भजन है। हम हिंद, हम हम पूजा नमाज भजन नहीं करेंगे। हम महापुरुष जिनकी वजह से हम आज सुरक्षित हैं, जिनकी वजह से हम आज आज हम पढ़ा रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं, ऐसे महापुरुषों को सदैव हम प्रणाम करेंगे। उनकी ही पूजा करने से ही भगवान खुश होता है कि ऐसे लोग, जो लोग हमारे देश, हमारी मानवता की सेवा करते हैं, दीन दुखियों की सेवा करते हैं, उनसे बड़ा भगवान इस देश में कोई नहीं है। सीमाओं के प्रहरी यदि सीमाओं पे नहीं होते, होली ना दिवाली ना तो तीज ना त्योहार है। दरवाजा भी तो क्या खिड़की को खोलने से डरते, देखते कि बाहर की हवा की क्या रफ्तार है। तो समझिएगा कि वो महापुरुष, वो वीर पुरुष, वो वीर सैनिक जो हमारे लिए सरहदों पर खड़े हैं, माइनस चालीस में भी खड़े हैं, टेम्परेचर जहां पर पानी बर्फ बन जाती है, इतनी ठंडी होती है, ऐसे में खड़े हैं। मैं ऐसे महापुरुषों को प्रणाम करता हूं। फिर देखिएगा कि बंद सीकचों में जो है अपने सरनाम, बंद सीकचों में जो है अपने सरनाम, धीर वीर उन सतपुरुषों को कोटि प्रणाम, उन्हीं कर्मठों ध्रुव हीरों को है प्रतियाम कोटि प्रणाम, कोटि प्रणाम सतत प्रणाम, कोटि प्रणाम सतत प्रणाम। यानी समझिए, समझिएगा, क्या समझिएगा, समझो भैया कि बंद सीकचों में है, में जो है अपने सरनाम, जो सीकचों में जंजीरों में बंद हैं। सीकचें समझते हो? सीकचें यानी जंजीरों में बंद है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को प्रणाम करते हुए sohanlal द्विवेदी जी कहते हैं कि जो सीकचों में बंद हैं, जो सीकचों में बंद हैं, जो निरंतर सीकचों में बंद रहने वाले हैं, जो अपने अपने सरनाम, सरनाम समझते हो? सरनाम माने प्रसिद्ध, ठीक है, वो आदमी बहुत सरनाम डाकू था, सरनाम मतलब प्रसिद्ध डाकू। तो बंद सीकचों में जो है अपने सरनाम, जो जंजीरों में, दीवारों में जकड़े हुए जेलों में बंद हैं और जो प्रसिद्ध हैं, धीर, ऐसे धैर्यशाली वीर, उन सतपुरुषों को करोड़ों बार प्रणाम है। उन्हीं कर्मठों, वो कर्मठ यानी जो कर्म करने वाले कर्मशाली व्यक्ति, जो ध्रुव मजबूत व्यक्ति हैं, ऐसे धीर पुरुषों को प्रतियाम, प्रतियाम मीन्स समझते हो, है ना, ऐसे ऐसे करोड़ों बार प्रणाम, ऐसे धीरों को, ऐसे महापुरुषों को मैं करोड़ों बार प्रणाम करता हूं। ठीक है, ऐसे धीर महापुरुषों को करोड़ों बार प्रणाम करता हूं। और जो फांसी के तख्तों पर जाते हैं झूम, जो हँसते हँसते शूली को लेते चूम, दीवारों में चुन जाते हैं जो मासूम, टेक न तजते पी जाते हैं विष का धूम, उस आगत को जो कि अनागत दिव्य भविष्य, उस आगत को, उस आगत को जो कि अनागत दिव्य भविष्य, जिनकी पावन ज्वाला में सब पाप हविष्य, सब स्वतंत्र सब सुखी जहां पर सुख का विश्राम, नवयुग के उस नव प्रभात की किरण ललाम, उस मंगलमय दिन को मेरे कोटि प्रणाम, सर्वोदय हंस रहा सुख शांति प्रकाम, सर्वोदय हंस रहा जहां सुख शांति प्रकाम। जो फांसी के तख्तों पर जाते हैं झूम, जो हंसते हंसते फांसी के तख्तों पर झूम जाते हैं, झूल जाते हैं, हंसते हंसते शूली को अपनी फांसी, शूली मीन्स फांसी होता है, उसको चूम कर फांसी पर चढ़ते हैं। दीवारों में जो चुनवा दिए जाते हैं ऐसे देशभक्त, जो मासूम, जो बिल्कुल मासूम इनोसेंट लोग होते हैं, जो दीवारों में चुनवा दिए जाते हैं, नरम हृदय वाले, टेक न तजते, लेकिन टेक मीन्स होता है संकल्प, मैंने कई बार बताया, लेकिन संकल्प त्यागते नहीं हैं, पी जाते हैं विष का धूम, धूम मीन्स होता है धुआं, विष का धुआं पी जाते हैं, लेकिन ऐसे लोग अपने संकल्पों को नहीं त्यागते हैं। उस आगत को जो कि अनागत दिव्य भविष्य, उस आगत को जो कि अनागत दिव्य भविष्य, आगत मीन्स आने वाला, आगत मीन्स आने वाला, आगत समझते हो आने वाला, ठीक है, आगत मीन्स आने वाला, जो मासूम दीवारों में चुनवा दिए जाते हैं, है ना, धुआं चुपचाप पी जाते हैं, मृत्यु को गले लगा लेते हैं। ऐसे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के कारण ही ये सुखद वर्तमान है। उस आगत, आगत मतलब होता है भविष्य, ठीक है, आगत मीन्स भविष्य, जो कि अनागत दिव्य भविष्य, यानी अनागत जो अभी नहीं आया है, जो अभी नहीं आया है। दिव्य माने अलौकिक, ठीक है, अलौकिक भविष्य तो समझते हो फ्यूचर, यानी यही सुखद वर्तमान है, ये सुखद वर्तमान है। अलौकिक एवं सुखद भविष्य भी आएगा, वो अनागत है, वो भी आया नहीं है, अनागत है। दिव्य भविष्य, जो दिव्य भविष्य, जो अलौकिक भविष्य है, वो भी आएगा, जो अनागत है, अभी आया नहीं है लेकिन जरूर आएगा। उस आगत को, उस भविष्य को जो अभी आया नहीं है, और वो दिव्य भविष्य भी आएगा, जिनकी पावन ज्वाला में सब पाप भविष्य, हविष्य, हविष्य माने हवन, हवन मतलब जल जा जाएंगे, मतलब समाप्त हो जाएंगे। यानी जिनकी पावन, ऐसी पावन माने पवित्र अग्नि में, ऐसा समय जिसकी पवित्र अग्नि में सारे के सारे पाप जल जाएंगे, ऐसा अलौकिक युग, ऐसा दिव्य युग। वर्तमान तो हमारा जिनकी वजह से अच्छा है, लेकिन अभी एक अलौकिक युग आना बाकी है। तो वो जब अलौकिक युग आएगा, जिसकी ज्वाला में, जिसकी अग्नि में सारे के सारे पाप जल करके हवन हो जाएंगे, सब स्वतंत्र सब सुखी, जहां पर सुख विश्राम, जब सब सुखी होंगे, सब स्वतंत्र होंगे, जहाँ पर जहाँ पर सुख का विश्राम मिलेगा, नवयुग के उस नवल प्रभात की प्रभात की किरण ललाम। ललाम मीन्स होता है सुंदर सुंदर, ठीक है, ललाम मतलब सुंदर। तो उस नवयुग के इस नवीन युग भी आएगा और उस नवीन युग के प्रभात माने प्रातःकाल की सुंदर किरण भी आएगी और उस मंगलमय दिन, वो जब मंगलमय दिन आएगा, उस दिन को मेरा कोटि प्रणाम, मेरा करोड़ों प्रणाम है। सर्वोदय हंस रहा जहां सुख शांति प्रकाम, जहां पर सर्वोदय हंसेगा, जहां पर इस मंगलमय दिन को मेरा कोटि प्रणाम, जहां पर सर्वोदय हंसेगा अर्थात सबकी उन्नति होगी, सर्व उदय अर्थात सबकी उन्नति, ठीक है, सबकी उन्नति, जहां पर सबकी उन्नति होगी, जहां पर सर्वोदय हंसेगा, सर्वोदय हंसेगा। प्रकाम माने, प्रकाम माने क्या? अत्यधिक, प्रकाम माने अत्यधिक, यानी छक कर जहां पर सब तृप्त होंगे, अत्यधिक तृप्त होंगे, उसे कहते हैं प्रकाम। सुख शांति से सभी प्रकामित होंगे, सुख शांति से जहां सभी लोग रहेंगे और सुख शांति से सब तृप्त हो जाएंगे, जहां पर सबकी उन्नति हंसेगी। मैं ऐसे उस मंगल दिन को मेरे करोड़ों प्रणाम हैं, मेरे करोड़ों प्रणाम हैं। तो शब्द शक्ति लक्षणाभिधा है, आप समझ गए। शैली ओज है, यहाँ पर ओज गुण का, ओज गुण यानी कि वीर रस है, तो जब वीर रस है तो ओज गुण भी है, वीर रस है तो ओज गुण भी है, ठीक है, वीर और शांत रस भी जहां तहां आया है। चलिए, भाषा साहित्यिक खड़ी बोली है। बहुत बहुत धन्यवाद आज। और बच्चों प्लेलिस्ट बनी हुई है आपके न्यू सेशन के लिए, तो प्लेलिस्ट में जाना बिल्कुल ना भूलिए। कल हम आपको पढ़ाएंगे हरिवंश राय बच्चन का जीवन परिचय, तत्पश्चात पथ की पहचान पढ़ा देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।